JAI HIND दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने सैनिक वेलफेयर यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, पेंशन भोगियों के लिए Good News, और वो Good News क्या है? वो ये है कि अब पेंशन बढ़ोतरी 65 साल से शुरू होगी, 80 साल की बजाय। ये मुद्दा काफ़ी समय से उठा हुआ है और इस मुद्दे पर पार्लियामेंट्री कमेटी यानी कि संसदीय समिति की सिफारिश भी दी गई है और अब ये मुद्दा कार्मिक लोक शिकायत एवं पेंशन मंत्रालय के जो मंत्री जी हैं, यानी जो राज्य मंत्री हैं डॉक्टर जितेंद्र जी, उनके पास है। दोस्तों, जो 110वीं संसदीय समिति की बैठक हुई थी, मीटिंग हुई थी, केंद्र के जो पेंशन भोगी हैं उनकी शिकायतों के निवारण हेतु और पार्लियामेंट्री कमेटी की जो बहुत सारी सिफारिशें थी उनमें सबसे अहम सिफारिश ये थी कि पेंशन भोगियों की 80 साल पूरी होने पर जो एडिशनल पेंशन में बढ़ोतरी होती है, अब उस बढ़ोतरी को 65 साल की उम्र से बढ़ाया जाना चाहिए, क्योंकि 80 साल की उम्र तक लगभग 10% पेंशनर्स ही सर्वाइव कर पाते हैं। अगर पेंशनर्स को वाकई फ़ायदा देना है तो 65 ईयर से उनकी पेंशन में बढ़ोतरी होनी चाहिए। और वो किस तरह से होनी चाहिए, क्या उसमें बताया गया था, ये देखिए आपके सामने, यानी कि 5% की बढ़ोतरी होनी चाहिए। कब? जब पेंशनर्स की एज 65 इयर्स हो जाती है। और दोस्तों 10% पेंशन में बढ़ोतरी जब होनी चाहिए जब पेंशनर 70 इयर्स की एज अटेंड करता है। और 15% की वृद्धि जब होनी चाहिए जब पेंशनर्स की एज 75 वर्ष हो जाती है। और दोस्तों 80 वर्ष की जब एज होती है तो उस समय 20% की बढ़ोतरी होनी चाहिए। इस तरीके से दोस्तों 80 साल की उम्र होने पर 20% ये और 5, 10, 15, 15, 30 और 20, 50, यानी 50% पेंशन की बढ़ोतरी होनी चाहिए, ना कि 20%, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा 10% तक ही लोग 80 साल की एज तक सर्वाइव कर पाते हैं पेंशनर्स। ये मुद्दा डॉक्टर जितेंद्र जी के पास पहुंचा है दोस्तों। और जो समिति की मुख्य सिफारिशें थी वो कुछ इस तरीके से थी। इस पर मैं पहले भी वीडियो बना चुका हूं, लेकिन फिर भी मैं आपको एक बार रिवाइज करा देता हूं कि मौजूदा जो व्यवस्था है उसमें 80 साल की उम्र पूरी होने पर 20% की बढ़ोतरी होती है, 85 पर 30, 90 पर 40, 95 पर 50 और 100 साल पूरे होने पर 100% पेंशन में बढ़ोतरी होती है। लेकिन अब जो समिति की ने कहा है कि यह व्यवस्था 65 साल की उम्र से शुरू करने पर गंभीरता से विचार करना चाहिए।
सरकार को। और इनकी मुख्य चार सिफारिशें थी, जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे हैं। पेंशन व पेंशनर कल्याण विभाग को जो पेंशनर्स हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के, चाहे वो डिफेंस का हो, रेलवे का हो, कम्युनिकेशन डिपार्टमेंट का हो, पोस्टल, किसी का भी हो, उन संबंधित मंत्रालयों को ये कहना चाहिए कि अधिक से अधिक पेंशन शिकायतों का समाधान निकालने का कोशिश करें, क्योंकि पेंशनर्स की शिकायतें बहुत सारी होती हैं और वो संघर्ष कर कर के चले जाते हैं, लेकिन उनको उनकी प्रॉपर पेंशन नहीं मिल पाती। ऐसे बहुत सारे केसेस हैं। दूसरा, इन्होंने कहा है कि जिन मंत्रालयों के पेंशनर्स हैं वो उनके जो मामले हैं, समस्या हैं, उनको समय पर समाधान हो, यानी कि एक टाइम फ्रेम हो कि उस टाइम के अंदर अंदर पेंशनर की समस्या का समाधान हो जाना चाहिए। ये नहीं कि पेंशनर्स की समस्या का समाधान छोटा सा मुद्दा हो कोई और लटका रहे, कभी वो अपने रिकॉर्ड ऑफिस के चक्कर काटे, कभी पीसीडीए के चक्कर काटे, कभी बैंक के चक्कर काटे, कभी जिला सैनिक बोर्ड के चक्कर काटे। नहीं, वो एक टाइम फ्रेम के अंदर अंदर उनकी समस्याओं का समाधान होना चाहिए। तीसरा, क्वालिटी काउंसिलिंग ऑफ इंडिया के जरिए संबंधित एजेंसियों को पेंशन स्वीकृत आवंटन, प्रोसेसिंग व भुगतान प्रक्रिया में सुधार करें। यानी कि जो प्रक्रिया है, प्रोसेस है, उसमें सुधार की बहुत आवश्यकता है। चौथी शिकायत दोस्तों, जो एजेंसियां वो विभाग पेंशनर्स की शिकायतों के निवारण के लिए बाधा बन रहे हैं, देरी करते हैं, उनको जवाबदेह होना चाहिए। उनसे जवाब लिया जाए, उनकी ऐसी व्यवस्था बनाई जाए कि उनसे पूछा जाए कि आपने ऐसा क्यों किया, देरी की वजह क्या है। इस तरह का ये जो संसदीय समिति की 110वीं बैठक हुई थी उसमें ये मुख्य मुख्य सिफारिशें की गई थी दोस्तों। तो दोस्तों ये आपके सामने है जो केंद्रीय मंत्री honourable minister of state personnel public grievance and pensioners doctor Jitendra Singh ji, जिनके पास ये मुद्दा गया है, grievance of pensioners requesting early redressal as per the recommendation of hundred tenth report of parliamentary committee on pensioner grievances. जैसा मैंने आपको बताया ग्रांट ऑफ एडिशनल पेंशन उसके बारे में। इसी में दोस्तों और बहुत सारे मुद्दे थे। इन मेडिकल अलाउंस का भी मुद्दा है आपका, उसको भी बढ़ाने की बात कही गई है। और MACP ये मुद्दा भी अहम है। इसमें कोर्ट के डिसीजन भी आए हैं, 2008 से लागू हुई है, लेकिन कोर्ट ने कहा है कि ये फर्स्ट जनवरी 2006 से इम्प्लीमेंट माना जाए, इम्प्लीमेंट किया जाए। इसके संदर्भ में बताया गया है कि ये MSCP with effect from first January 2006 से ये लागू की जाए, ना कि 2008 से, क्योंकि ये भी सैलरी है पेंशनर्स के, सर्विंग पर्सनल के बारे में, पेंशनर्स को इसका बेनिफिट मिलना है, जो पेंशनर्स आगे जिनको नहीं लगी है उस सब के बारे में भी ये सिफारिश की गई है। इस तरीके से दोस्तों जो आपकी पेंशन अदालतें लगती हैं उसके बारे में भी बहुत सारी और सिफारिशें हैं जिस पे मैं पहले वीडियो बना चुका हूं। लेकिन आज का मेन फोकस ये था कि जो एडिशनल पेंशन मिलती है 80 इयर्स की उम्र पूरी होने पर पेंशनर्स को, उसको 65 करने की जो मांग है, अब वो कार्मिक शिकायत लोक एवं पेंशन मंत्रालय, जिसके मंत्री डॉक्टर जितेंद्र जी हैं, उनके पाले में है। तो उम्मीद करते हैं कि कोई अच्छा रिजल्ट निकल कर आए और 10% जो पेंशनर्स 80 साल की एज तक बच पाते हैं उनकी बजाय जो 65 इयर्स एज पर ज़्यादातर हमारे पेंशनर्स जीवित होते हैं उनको इसका फ़ायदा मिल सके। तो दोस्तों ये थी जानकारी आज की इस वीडियो में। फिर मिलेंगे आपके वेलफेयर से जुड़ी हुई किसी अन्य जानकारी के साथ अगली वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों JAI HIND, JAI BHARAT.